हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। Welcome to my channel.
तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झटपट से तैयार होने वाले veg pulao की रेसिपी। बहुत भूख लग रही थी और दिल कर रहा था जल्दी से कुछ ऐसा बनाकर खाया जाए जिसे जल्दी से बना भी सकें, ज़्यादा टाइम भी ना लगे और ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी ना लगें। घर में वेजिटेबल्स भी रखी हुई हैं, राइस भी रखे हुए हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना जल्दी से ये पुलाव बना के खा लिया जाए और साथ में इसकी रेसिपी आप सबके साथ शेयर कर दी जाए। तो आज मैं आपको बताऊंगी veg pulao की रेसिपी। हम कोई मतलब बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत आसान तरीके से इसे बनाएंगे, कोई झंझट नहीं करेंगे। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए मैं जल्दी से आपको ये बढ़िया सी रेसिपी बताती हूँ और उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और मेरी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर मैंने कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, इन्हें छील कर अच्छी तरह से धोने के बाद मैंने इन्हें काट लिया है। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे जिन्हें मैंने पतला पतला लंबा लंबा काट लिया है। ये आधा फूल मैंने फूल गोभी का लिया है, इसके भी मैंने पीसेस कर लिए हैं। एक गाजर ली है और उसके भी मैंने ये छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं बिल्कुल। और एक शिमला मिर्च ली है, उसको भी मैंने पतला पतला लंबे लंबे पीसेस में काट लिया है। अगर आपके पास इसमें से कोई वेजिटेबल नहीं है या आप पसंद नहीं करते हैं तो आप उसे छोड़ भी सकते हैं और कोई ऐड भी कर सकते हैं आप अपनी मनपसंद वेजिटेबल इसमें, जैसे आप इसमें मटर भी डाल सकते हैं। इन सब के साथ मैंने एक बड़ा आलू जो है उसको भी ले लिया है और उसको काट के मैंने पानी में रखा हुआ है ताकि वो काला ना पड़े। इन सब के ज़्यादा बड़े पीसेस मत कीजिएगा, थोड़े छोटे पीस ही रखिएगा। अब गैस जलाकर उस पर कुकर रखते हैं और कुकर में मैं डालूंगी आधा चम्मच, जो बड़े वाला जो चम्मच होता है ना जिससे हम कुकिंग करते हैं, कड़छी हम जिसे बोलते हैं, वो आधी मैं डालूंगी इसमें रिफाइंड ऑयल की। अगर आप चाहें तो ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं या फिर देसी घी भी डाल सकते हैं। ऑयल डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच ज़ीरा। आप चाहें तो और खड़े मसाले भी इसमें डाल सकते हैं, मैं सिर्फ ज़ीरा ही डाल रही हूँ। इसे थोड़ा सा हिला देंगे और फिर इसमें डाल देंगे अपनी सारी कटी हुई वेजिटेबल्स। इस सबसे पहले मैंने इसमें प्याज डाल दिए हैं कटे हुए, फिर हम कटी हुई फूल गोभी डालेंगे, उसके बाद हम गाजर डाल देंगे और फिर हम डाल देंगे शिमला मिर्च।
और फिर जो हमारे आलू हैं कटे हुए, इसका पानी निकाल दिया है मैंने, अब ये भी डाल देते हैं बीच में। अब इन्हें मिक्स कर देंगे और 60 टू 70 परसेंट हमने इसे कुक करना है, पकाना है। बिल्कुल 100 परसेंट हमने इसे नहीं पकाना है, थोड़ा सा हम इन्हें कच्चा रहने देंगे, बिल्कुल अच्छे से नहीं पकाएंगे। कुकर का ढक्कन इसके ऊपर रख देंगे और एक दो बार बीच बीच में इसे चला देंगे ताकि सारी सब्जियां हर तरफ से पक जाएं। और जब तक ये सब्जियां पक रही हैं, आप एक अच्छा काम कर दीजिए। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखिए काफ़ी पक चुकी हैं हमारी वेजिटेबल्स। तो अब मैं इसमें कटे हुए टमाटर और हरी मिर्च डाल रही हूँ। ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं मैंने और इन्हें थोड़ा मोटा मोटा काट लिया है। और ये मैंने तीन हरी मिर्च ली हैं। अगर आप मिर्च कम खाते हैं तो आप दो ले लीजिएगा। इसे भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है और इसमें डाल देते हैं। अब हम इस, इसमें डालेंगे मसाले। ये मैं एक छोटा चम्मच भरकर नमक का डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। और आधा चम्मच मैं गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। मुझे वाइट कलर का पुलाव चाहिए इसलिए मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। अगर आपको रेड कलर का पुलाव चाहिए तो आप देगी मिर्च डाल दीजिएगा थोड़ी सी, गरम मसाला मत डालिएगा। और अगर येलो कलर का पुलाव चाहिए तो बिल्कुल थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल दीजिएगा। तो गरम मसाला और देगी मिर्च दोनों मत डालिएगा। अगर रेड चाहिए तो देगी मिर्च डालेंगे, अगर येलो चाहिए तो थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और अगर वाइट चाहिए तो मेरी तरह गरम मसाला डाल दीजिएगा बस। अब इन सबको मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद क्या करना है, मिक्स करने के बाद हमने इसमें डालने हैं राइस। मैंने डेढ़ ग्लास राइस के साफ़ करने के बाद धो के रखे हुए हैं। डेढ़ ग्लास मतलब एक ग्लास और आधा ग्लास, डेढ़ ग्लास राइस है ये। ये मैंने धोकर इसमें डाल दिए हैं। और अब मैं इसमें डाल दूंगी पानी। पानी कितना डालना है हमने, जैसे हमने डेढ़ ग्लास राइस लिए हैं ना, तो हमने उसका डबल पानी लेना है, यानी कि तीन ग्लास हमने इसका पानी लेना है। जब आप राइस बनाते हैं ना तो आप यही रेशो लिया कीजिए हमेशा, जितने राइस हो उससे डबल पानी हो। चाहे सिंपल वाले राइस बनाएं, चाहे जीरा राइस बनाएं, चाहे पुलाव बनाएं, यही रेशियो लेंगे तो आपकी जो राइस है ना वो बहुत परफेक्ट बनेंगे। जितने राइस लिए उससे डबल पानी ले लिया बस।
पानी डालने के बाद थोड़ा सा इसे मिक्स कर देंगे और फिर मिक्स करने के बाद हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और विसल लगा देंगे। हमने तीन विसल्स बजने देनी है कुकर की और फिर उसके बाद हमने गैस बंद कर देना है और इसकी स्टीम निकाल देंगे फिर सारी तीन विसल बजने के बाद। पर कुकर का ढक्कन खोलना नहीं है, कुकर को बंद ही रहने देंगे। पाँच मिनट के आसपास कुकर को ऐसे ही रहने देंगे और फिर उसके बाद इसे खोलेंगे। स्टीम निकालने के बाद मैंने इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था। अब चलिए ओपन करके देखते हैं इसे कि हमारे राइस कैसे बने हैं। अरे वाह, देखिए कितने बढ़िया राइस बने हैं हमारे। चलिए अब इसकी प्लेटिंग करते हैं। कभी ऐसा लगे ना कि सब्ज़ी नहीं बनानी है, दिल नहीं कर रहा है या फिर भूख लग रही है और जल्दी से कुछ बनाकर खाना है जो जल्दी भी बन जाए और आसानी से भी बन जाए, तो ये पुलाव बनाइएगा और खाइएगा। सच में बहुत ही tasty बनता है और बहुत आसानी से और जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो Comment करके ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
तो चलिए अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.